टेस्ट में पूछ लिया जाए कि क्या आप चोरी करना पसंद करते हो, आप कह देते हो यस यस मैं तो पसंद करता हूं। तो भले आप पसंद करते हो, आपकी पर्सनालिटी को सूट करता है, आप चोर हो <laughs> मतलब हो, बट बताओगे तो अच्छा नहीं लगेगा ना। आप ऐसा तो नहीं कह सकते बस तुम मुझे भर्ती कर लो, मैं तुम्हारी पूरी मेट्रो चुरा लूंगा, तुम क्या मुझे एरू गैरू चोर समझे हो। फिर आपको रेड रेड दिखा दिया, फिर आपको येलो येलो दिखा दिया, तो आपको लगा कि यही सीक्वेंस, तो आपको माइंड में सीक्वेंस नहीं बनाना है ऐसा टेस्ट देते टाइम, वो सीक्वेंस चेंज करते रहते हैं। तो क्या होता है कि अगर आप माइंड में आप एक सीक्वेंस बना लेते हो पहले से कि इस तरीके से वो दिखाया जा रहा है, तो फिर क्या होता है कि आपसे गलतियां होती है। तो कोई सीक्वेंस नहीं बनाना है। फिर है मेमोरी टेस्ट। मेमोरी टेस्ट में मान लीजिए कि इसको कोडिंग टेस्ट भी कुछ लोग कहते हैं, मतलब हम किसी चीज़ को कोड दे देते हैं, कुछ अपने मर्जी से कोड देते हैं, कोई सेट रूल नहीं होता उसके लिए। जैसे हमने यहाँ पे कुछ पिक्चर दिखाए और उनके कुछ कोड दे दिए, ठीक है। अब इन पिक्चर्स को आपको मेमोराइज करना है, ये मेमोरी टेस्ट इसीलिए नाम है इसका, इसको आपको मेमोराइज करना है कि कौन से पिक्चर को कौन सा कोड दिया गया है। आगे मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, जैसे मैं dear aspirant welcome you all, इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं मेट्रो के साइकोमेट्रिक टेस्ट के बारे में। यहाँ पे मैं डिस्कस करूंगा कि आपके जो मेट्रो में साइकोमेट्रिक टेस्ट होते हैं, अराउंड अराउंड सारे मेट्रो में, अराउंड अराउंड नहीं सभी मेट्रो में ये टेस्ट किया जाता है। अगर आप ट्रेन ऑपरेटर या स्टेशन कंट्रोलर के पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो वहाँ पे जो साइकोमेट्रिक टेस्ट होता है उसमें पूछा क्या जाता है, आपको रिस्पॉन्स कैसे करना होता है और रिस्पॉन्स करते टाइम किन बातों का ध्यान रखना होता है, इन सभी क्वेश्चंस को मैं यहाँ पे एग्जाम्पल के साथ आपको समझाने वाला हूँ। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ये डिफरेंट प्लेटफॉर्म है जहां पे आप मुझसे जुड़ सकते हो। अब आगे अपने क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, पर उससे पहले एक छोटा सा अपडेट है आपके गुजरात मेट्रो को लेके, वो मैं बता देता हूं, इसके बाद अपने क्वेश्चन पे चलेंगे। तो यहाँ पे आपको गुजरात मेट्रो की नोटिस नजर आ रही है जिसका रिजल्ट रिसेंटली आया था। तो जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट किए गए हैं डिफरेंट पोस्ट में, यहाँ पे कई सारी पोस्ट थी, तो आप जिस भी पोस्ट में शॉर्टलिस्ट किए गए हो, जैसे ट्रेन ऑपरेटर वाली पोस्ट है, junior engineer, C R A, maintainer, इन सारे पोस्ट में जो लोग भी शॉर्टलिस्ट किए गए हैं उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और मेडिकल होगा। जैसा कि इन्होंने बताया है, पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका किया जाएगा, उसके बाद मेडिकल किया जाएगा। और जो लोग एससी और टीओ पोस्ट के लिए हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल के बाद उनका एक साइकोमेट्रिक टेस्ट भी होगा, जो आगे हम डिस्कस करने वाले हैं कि साइकोमेट्रिक टेस्ट में क्या क्या चीज़ें की जाएंगी। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे इन्होंने कहा है कि ये जो वेबसाइट आपको नज़र आ रही है, यहाँ पे इन्होंने एक लिंक दिया हुआ है, इस लिंक को जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे ये ओपन हो जाएगा, ये लिंक ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है एस सी टी ओ और यहाँ पे आपको अपना कंफर्मेशन नंबर डाल के, डेट ऑफ बर्थ डाल के डाउनलोड कर लेना है आपका कॉल लेटर, ठीक है। तो 23 ऑफ मई से स्टार्ट हो रहा है इनका प्रोसेस मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, तो आपको कर लेना है, वो डिले नहीं करना है। इसके बाद आ, कुछ लोगों को ये भी कंफ्यूजन है कि जो वहाँ पे लिस्ट दिया गया है क्या वो मेरिट के हिसाब से है? जी नहीं, मेरिट के हिसाब से वो लिस्ट भी नहीं है और ना ही आपका मेडिकल या फिर वो टेस्ट मेरिट के हिसाब से किया जाएगा। ये चीज़ें इसलिए नहीं मेरिट के हिसाब से दिया जाता है कि कोई ये आइडेंटिफाई ना कर पाए कि इन लोगों का होगा। मान लीजिए नीचे का बच्चा है तो उसको पहले से लगेगा यार कि मेरे से ऊपर तो इतने सारे लोग हैं तो मेरा तो सिलेक्शन होगा ही नहीं, तो वो सीरियसली लेगा नहीं, मेडिकल को सीरियसली नहीं लेगा, साइकोमेट्रिक टेस्ट को सीरियसली नहीं लेगा, या बाकी जो एक्टिविटी होंगी उसमें ढंग से पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगा, या उसकी मोरल वैल्यूज़ नहीं रहेगी पार्टिसिपेट करने की कि यार मेरा तो सिलेक्शन होगा ही नहीं, मैं तो पीछे हूँ रैंकिंग में। तो इसलिए रैंकिंग वैंकिंग के हिसाब से वो कुछ भी नहीं है। जिनका रोल नंबर पहले पे, ऐसा नहीं कि वो टॉप किया हुआ एग्जाम को, वो रैंडम है, ठीक है, तो आप उसके चक्कर में ना पड़ो। जो भी आगे का प्रोसेस है आप सीरियसली दो। तो ये एक नोटिस थी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं अपने साइकोमेट्रिक टेस्ट की तरफ। तो यहाँ पे कंपोजिशन मेंशन है साइकोमेट्रिक टेस्ट का कि क्या क्या चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं, मतलब क्या क्या चीज़ें आपसे टेस्ट किया जाता है और उन टेस्ट का पर्पज क्या होता है। जब इंडिविजुअली हम डिस्कस करेंगे तो वहाँ पे ये डिस्कशन भी करेंगे। पहला होता है आपका पर्सनालिटी टेस्ट। अब ऐसा नहीं कि ये सीक्वेंस में ही जैसे मैंने मेंशन किया इसी सीक्वेंस में आपका टेस्ट होगा। इन जनरल जो लोग अपीयर्ड हुए हैं उनसे मैंने बात करके इसको ऐसे रैंडम ऑर्डर में मैंने आपको समझाने के लिए रख दिया। तो आपके माइंड में ये फिट नहीं कर लेना है कि जिस सीक्वेंस में मैंने ये रखा उसी सीक्वेंस में आपको वहाँ पे पूछा जाएगा। कुछ भी होता हो सकता है सीक्वेंस, बट अल्टीमेटली वो टेस्ट क्या करते हैं वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे पता चल जाएगी। सेकेंड जो टेस्ट होगा आपका वो होगा कलर आइडेंटिफिकेशन। कुछ लोग इसको मशीन टेस्ट कहते हैं, कुछ लोग इसको रिएक्शन टाइम टेस्ट कहते हैं। थर्ड होता है आपका इंटेलिजेंट टेस्ट या फिर इसको रीजनिंग टेस्ट भी कहते हैं। मेमोरी टेस्ट, हालांकि इन जनरल अगर हम बात करें जो दूसरे एग्जाम्स की आप प्रिपरेशन करते हो तो वहाँ पे इंटेलिजेंस या रीजनिंग टेस्ट में ये मेमोरी टेस्ट भी आपका आ जाता है, कोडिंग टेस्ट भी इसको कहते हैं, फिर कंसंट्रेशन टेस्ट होता है, एम्बेडेड टेस्ट होता है। इन सारे टेस्ट को मैं आपको एग्जाम्पल के साथ समझाने वाला हूं। तो चलिए पहले टेस्ट की तरफ बढ़ते हैं, पर्सनालिटी टेस्ट। पर्सनालिटी टेस्ट लेने का मतलब ये होता है कि वो आपको जज कर पाए कि आप क्या चीज़ें पसंद करते हैं, क्या चीज़ें पसंद नहीं करते हैं, क्या आपकी पर्सनालिटी है, किसी चीज़ को कैसे आप डील करेंगे, आप सोचते क्या हैं, आपका बिहेवियर कैसा है। पर्पज ये होता है टेस्ट करने का। कुछ जैसे कि मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल रख रखा है, जैसे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि I love a good argument at good fight, ठीक है। अब आप आर्गुमेंट सुनना पसंद करते हैं, आर्गुमेंट सुनना नहीं पसंद करते हैं, ये अलग अलग लोगों पे अलग अलग फिट बैठता है। कोई लोग पसंद करते हैं, कोई लोग पसंद नहीं करते हैं, ठीक है। तो ये आपको जो आपको सूट करता है ना, मेरे हिसाब से आपको वो आंसर देना चाहिए। हाँ बिल्कुल, ये टेस्ट देते टाइम इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि वो क्या टेस्ट करना चाह रहे हैं और मोस्ट अप्रोप्रिएट आप आंसर दो और कोशिश करो कि वो आंसर आपके पर्सनालिटी को सूट करता हो। नो वाला ऑप्शन जनरली नहीं लेना चाहिए, एकदम से हार्डन हो कि कोई ऐसा क्वेश्चन आ गया जो एकदम से फिट बैठता ही नहीं मेरे ऊपर, मेरे पर्सनालिटी के एकदम अपोजिट है, तब जाके नो वाला लेना चाहिए। अदरवाइज आप यस लो या फिर सम टाइम भी आप ले सकते हो, जो भी आपको मोस्ट अप्रोप्रिएट सूट करता है वो आप ले सकते हो। हाँ, अब जनरली लोग कहते हैं, कई सारे लोग कहते हैं कि ये टेस्ट देते टाइम एग्जैक्टली आपको वही करना चाहिए जो आपके पर्सनालिटी को शूट करता है। मैं कहता हूं एग्जैक्टली ऐसा नहीं होना चाहिए। एकदम से जो नंगा सच होता है ना, कभी कभी वो भी पसंद नहीं आता है। जैसे टेस्ट में पूछ लिया जाए कि क्या आप चोरी करना पसंद करते हो, आप कह देते हो यस यस मैं तो पसंद करता हूं। तो भले आप पसंद करते हो, आपकी पर्सनालिटी को सूट करता है, आप चोर हो <laughs> मतलब हो बट बताओगे तो अच्छा नहीं लगेगा ना। आप ऐसा तो नहीं कह सकते बस तुम मुझे भर्ती कर लो मैं तुम्हारी पूरी मेट्रो चुरा लूंगा, तुम क्या मुझे एरू गैरू चोर समझे हो। तो कुछ चीजें होती हैं कि थोड़ा सा आपको इस बात का ध्यान देना होता है कि आपके पर्सनालिटी को जो आप कह सकते हो ना कि ओवरऑल परसेप्शन होता है लोगों का कि कौन सी पर्सनालिटी अच्छी होती है, उस टर्म में ढालने की कोशिश करो। बट एक बात और होता है कि यहाँ पे एकदम से ब्लैक एंड व्हाइट क्वेश्चन नहीं होता कि एकदम से एडवर्स हो जिसका आंसर एकदम से नो हो जाएगा या एकदम से यस हो जाएगा, इस टाइप के क्वेश्चन नहीं रहते हैं, ठीक है। बाय the way मैंने आपको बता दिया कि अगर इस टाइप का क्वेश्चन आ गया तो कैसे उसको डील करना है। जैसे दूसरा क्वेश्चन है आपका, I preferred a people who. अब इसका कुछ ऐसा नहीं है कि एकदम से यही सही है एकदम यही ये गलत है, आपको अपने हिसाब से इसको चूज करना है कि हाँ जैसे आप जैसे लोगों को पसंद करते हो, जो लोग रिजर्व्ड हों या फिर जो लोग थोड़े ओपन हों, रिजर्व्ड हों, इन बिटवीन हों, या जो लोग ओवर फ्रेंडली हों, इस टाइप के क्या पर्सनालिटी है आपकी, कैसे लोगों को आप पसंद करते हो, तो वही टिक करें जो आपको पसंद आता है। बहुत ज़्यादा सोचने लगेंगे टाइम चला जाएगा। और इस बात का ध्यान रखें कि यहाँ पे जितने क्वेश्चंस हैं ना सारा आपको अटेम्प्ट करना है, छोड़ना नहीं है। अब आपसे आपके बारे में पूछा जाए और आप वो भी ना बता पाओ तो बहुत नेगेटिव इंपैक्ट जाता है कि आप अपने बारे में ही आपको नहीं पता है। तो क्वेश्चन आपको मिस नहीं करने, और जब आप बहुत ज्यादा सोचोगे तो क्वेश्चन मिस करने का चांस होगा, क्योंकि यहाँ पे टाइम भी होता है, टाइम लिमिट होती है, ठीक है। तो होप सो कि आप समझ गए होंगे कि क्या टेस्ट किया जाता है और कैसे आपको आंसर करना है। कुछ और भी क्वेश्चन है यहाँ पे, आर यू चीयरफुल पर्सन, तो यहाँ पे भी आपको देख लेना है कि मेरे लिए कौन शूट करता है। I love to watch thriller movie, हाँ पसंद करते हो, ओकेजनली देख पसंद करते हो, कभी देख लिया, ऐसा नहीं कि एकदम फेवरेट आपकी मूवी है या फिर पसंद ही नहीं करते हो थ्रिलर मूवी, जो भी आपको शूट करता है वैसे करें। बहुत ज़्यादा ना सोचें कि आपके आंसर के बाद वहां पर रिफ्लेक्शन कैसा होगा। जनरली जैसे कि मैंने कहा कि एकदम से ब्लैक एंड व्हाइट क्वेश्चन नहीं रहेगा कि एकदम से सेट परफॉर्मा है कि क्या आप मर्डर करना चाहते हो, तो सभी लोग कहेंगे नहीं करना चाहते हैं, भले करना चाहते हो, तो इस टाइप के क्वेश्चन नहीं रहेंगे। जनरली ऐसे क्वेश्चंस रहेंगे जहां पे आपका बिहेवियर, आपकी पर्सनालिटी, आपका एटीट्यूड टेस्ट कर लिया जाए, ठीक है। तो ये हुआ आपका पहला टेस्ट। चलिए सेकंड टेस्ट पे चलते हैं। ये होता है कलर आइडेंटिफिकेशन या फिर मशीन टेस्ट, कई सारे लोग इसको कहते हैं। इसमें क्या करना होता है, आपको कलर आइडेंटिफाई करना होता है। जनरली आपको दिखाया जाएगा red, yellow, green colour, but ऐसे तो कोई भी आइडेंटिफाई कर लेगा। अब ये आपको अलग अलग पैटर्न में दिखाएंगे, सीक्वेंस चेंज करके दिखाएंगे, और जो कलर आपको दिखाना वो कुछ वहां पे रहेगा। कभी मान लीजिए कुछ बटन प्रेस करने के लिए दे देंगे, जिस कलर आप जो कलर आपको दिखा है, जिस पैटर्न में दिखा है वैसे प्रेस करिए, तो वो आपको रिस्पॉन्स करना रहेगा। जिस भी सीक्वेंस में दिखता है वो सीक्वेंस चेंज करते रहते हैं। तो जनरली प्रॉब्लम क्या होता है कि मान लीजिए पहले आपको दिखा दिया ग्रीन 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 ग्रीन, तो आपने बटन ग्रीन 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 का रिस्पॉन्स कर दिया, फिर आपको रेड रेड दिखा दिया, फिर आपको येलो येलो दिखा दिया, तो आपको लगा कि यही सीक्वेंस, तो आपको माइंड में सीक्वेंस नहीं बनाना है ऐसा टेस्ट देते टाइम।
वो सीक्वेंस चेंज करते रहते हैं। तो क्या होता है कि अगर आप माइंड में आप एक सीक्वेंस बना लेते हो पहले से कि इस तरीके से वो दिखाया जा रहा है, तो फिर क्या होता है कि आपसे गलतियां होती है। तो कोई सीक्वेंस नहीं बनाना है, एक्चुअलिटी दिखना है, जो दिखा रहे हैं वो उसी के हिसाब से रिस्पॉन्स करना है, घबराना नहीं है। इतना सफिशिएंट टाइम रहता है कि आप रिस्पॉन्स कर पाओगे। ऐसा नहीं सोचना कि यार एकदम फट फटाफट आ रहा है जा रहा है, एकदम ब्लिंक कर रहा है, जल्दी से रिस्पॉन्स करना होता नहीं, सफिशिएंट टाइम होता है। नॉर्मेलिटी टेस्ट करते हैं वो, ऐसा नहीं कि एकदम आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो तभी आपको वो लेंगे, नहीं, नॉर्मल हो आप, ऐसा भी नहीं कि बहुत ज़्यादा स्लो हो, ऐसा भी नहीं है कि मतलब बहुत ज़्यादा फास्ट हो या कर ही नहीं पा रहे हो, आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हो, मतलब ट्रेन चला रहे हो तो अब एटलीस्ट आपका रिस्पॉन्स तो ठीक होना चाहिए। कोई चीज कोई चीज़ आया तो उसको सोच तो पाना चाहिए आपको, उसके बाद रिस्पॉन्स कैसे करना है वो सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। रिस्पॉन्स टाइम आपका कितना होता है ये भी मैटर करता है। तो ये कलर आइडेंटिफिकेशन में करते हैं या फिर इसे मशीन टेस्ट कहते हैं। चलिए नेक्स्ट है आपका इंटेलिजेंस टेस्ट, रीजनिंग टेस्ट। अब आगे मैं जो भी दिखाऊंगा वो सारा नियर अबाउट इंटेलिजेंस टेस्ट में आ जाएगा। अब ये अलग अलग जैसे आप रीजनिंग सॉल्व करते हो ना, तो वैसे ही यहाँ पे रीजनिंग आपको सॉल्व करनी है, सिंपल भाषा में आपको कहें तो। तो यहाँ पे देखिए अब ये कहा गया है कि इन दोनों को हम मिला देंगे, ये आपका क्वेश्चन है और इधर आपको आंसर दिया गया है, इन दोनों को मिला देंगे तो इनमें से कौन सा फिगर मिलेगा, तो बहुत सिंपल है, थर्ड वाला मिलेगा, आसान है। अब जरूरी नहीं कि इतना आसान वहां भी रहेगा, बट ठीक है, आसान ही रहता है, बहुत डिफिकल्ट नहीं रहता, आप कर पाओगे इजिली। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फिर है मेमोरी टेस्ट। मेमोरी टेस्ट में मान लीजिए कि इसको कोडिंग टेस्ट भी कुछ लोग कहते हैं, मतलब हम किसी चीज को कोड दे देते हैं, कुछ अपने मर्जी से कोड देते हैं, कोई सेट रूल नहीं होता उसके लिए। जैसे हमने यहाँ पे कुछ पिक्चर दिखाए और उनके कुछ कोड दे दिए, ठीक है। अब इन पिक्चर्स को आपको मेमोराइज करना है, ये मेमोरी टेस्ट इसीलिए नाम है इसका, इसको आपको मेमोराइज करना है कि कौन से पिक्चर को कौन सा कोड दिया गया है। आगे मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, जैसे मैं यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि अब बताओ चेयर को कौन सा कोड दिया गया था, बैग को कौन सा दिया गया था, सीजर को कौन सा दिया गया था, प्लग को कौन सा दिया गया था। तो यहाँ आपको रिस्पॉन्स करना है, तो माइंड बना लेना है, अपने हिसाब से याद कर लेना है कि कैसे मैं याद करूं। जिस जिस तरीके से आप लॉजिक लगा सकते हो कि पहले नंबर पे 12 है, दूसरे नंबर पे या तो पहला दूसरा तीसरा करके सीक्वेंस याद कर लो, या तो हॉरिजॉन्टल वर्टिकल याद कर लो, क्रॉस याद कर लो, डायगोनल, जैसे भी बनता है आपके माइंड में चीज़ें वैसे आप याद कर लो। आगे आगे ये फिर पलट के आप नहीं देख पाओगे, ऐसा नहीं कि आप यहाँ पे आ गए फिर पलट के ये देख पाओगे, एक बार ये आपको दिखाया जाएगा फिर ये ओवर हो जाएगा, फिर आपको आंसर देना रहेगा। तो जितना टाइम दिया जाएगा आपको ऑब्जर्व करने के लिए उतना ही टाइम आप उतने ही टाइम में आपको ऑब्जर्व करके वो मेमोराइज करना है, ठीक है। यहाँ भी टाइम लिमिटेशन, हर जगह टाइम लिमिटेशन होता है। चलिए नेक्स्ट है आपका कंसंट्रेशन टेस्ट। कंसंट्रेशन मतलब यहाँ पे देखो बहुत सारी चीजें डाल दिया गया ना, तो थोड़ा कंसंट्रेशन नहीं बनता है, इसीलिए इसका नाम है कंसंट्रेशन टेस्ट, कि आप बहुत सारी चीजें एक साथ देख रहे हो तो कुछ चीजें अगर आप उसमें से आपको आइडेंटिफाई करना है तो आप कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे फिगर्स बनाए गए, आपको बताना होता है कि इनमें से ऑड कौन है। तो इतने सारे ऑप्शन से आपको बताना है कि इनमें से ऑड कौन है, बाकी सारे सिमिलर होंगे, एक ऑड होगा, जैसे रीजनिंग में टेस्ट दिया जाता है रीजनिंग वाला ही, तो आप देखोगे कि ये वाला ऑड है, बी वाला ना, यहाँ पे देखो इस तरीके का और किसी में नहीं है इस तरीके का। तो ये आपको देख लेना है कि कौन सा ऑड है, सिंपल है, रीजनिंग के बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों ने सॉल्व किए होंगे इस टाइप के। तो ये होता है कंसंट्रेशन टेस्ट। हो सकता है कि कभी इजी आपसे दे दे कोई क्वेश्चन इजी हो, कोई क्वेश्चन थोड़ा सा टफ हो, टफ इन द सेंस कि ढेर सारे आकृति हो, वहाँ पे थोड़ा सा टाइम लग जाए। अल्टीमेटली तो पहचान तो कोई पाएगा, बस विद इन टाइम आपको फाइंड आउट करना है, ये थोड़ा सा लिमिटेशन होता है। तो यहाँ पे आपको पता चल गया कि कंसंट्रेशन टेस्ट में क्या होता है। आगे होता है एम्बेडेड टेस्ट कि एक बड़ी आकृति में एक छोटी आकृति एम्बेडेड है, मतलब मिक्स है, आपको आइडेंटिफाई करना है कि वो कहाँ पे है। ध्यान रखना है कि ये जिस एंगल पे है, जिस जिस डायरेक्शन में है, वो उसी डायरेक्शन में फिक्स बैठता हो, ठीक है। जैसे ये वाला है, अगर आप इसको ट्रायंगल मान के चलोगे तो बहुत सारे जगह इसको बैठा दोगे, वैसे नहीं बिठाना है, ठीक है। जैसे कुछ इसका आंसर इस तरीके से होगा कि ये अगर इसको इसी डायरेक्शन में इसी एंगल पे उठा के बिठाते हैं तो ये बड़ी वाली आकृति में कहाँ बैठेगा, तो इस तरीके से देखिए ये हाईलाइट किया गया है, तो ये इसका आंसर होता है। एक एग्जाम्पल और आपको दिखा देता हूँ, जैसे ये वाला जो पिक्चर है वो इसमें आइडेंटिफाई करना है कि कहाँ पे बैठता है, तो इसका आंसर देखो यहाँ पे है। तो सिंपल ही होता है, आप कर पाओगे, आप किया भी होगा इससे पहले प्रिपरेशन कर रहे हो तो। तो ये होता है एम्बेडेड टेस्ट। तो यहाँ पे आपका ये टेस्ट खत्म होता है। कुछ इस तरीके के इतने टाइप्स के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। होप सो कि आपके माइंड में एक आइडिया हो गया होगा कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो this is the end of this video, thank you so much for watching this. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, good luck.